Hey dear students, welcome back to the very first lecture of our foundation course semester 4, जहाँ पर हम करने वाले हैं हमारा chapter number 1 significant contemporary issues और significant contemporary rights of our citizens. अब ये जो टर्म है कंटेम्प्रेरी, अगर आप Foundation Course पढ़ते हैं बच्चों तो हर कॉलेज में Foundation Course के अंदर भी सब डिवीजन होते हैं, जहाँ पर कोई Foundation Course इन एनएसएस को अडॉप्ट करता है, जहाँ पर कोई Foundation Course किसी और कोर्स को अडॉप्ट किया जाता है। हमारा जो है कंटेम्प्रेरी इश्यूज, जिसके अंदर कंटेम्प्रेरी टर्म का मतलब होता है इन रिसेंट टाइम्स या फिर इन प्रेजेंट टाइम। तो जब हम बात करते हैं अपने चैप्टर नंबर 1 की, जहाँ पर significant contemporary rights of citizens की बात करते हैं, तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं अपने प्रेजेंट टाइम के बारे में कि प्रेजेंट टाइम में किस तरीके के कानून में चेंजेस आए हुए हैं, किस तरीके के लॉ एंड ऑर्डर में बदलाव है जो पहले हुआ करते थे, क्या उसको और ज़्यादा मॉडिफाई किया गया, अमेंडमेंट लाया गया उनके अंदर। तो ये सारी चीज़ों को हम अपने चैप्टर नंबर 1 में कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए बच्चों, आज का जो हमारा चैप्टर है जिसका मैंने आपको ओवरव्यू दिया है। अब बच्चों चैप्टर नंबर 1 एक चीज़ याद रखिएगा आप कि इसके अंदर जो है काफ़ी सारे लॉ है जो हमको समझना बहुत ज़रूरी है। एज कंज्यूमर नहीं, एज सिटीज़न भी हमको इन कानून के बारे में पता होना बहुत ही अनिवार्य है, इंपॉर्टेंट है। इसीलिए ये जो चैप्टर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, और उसके लिए आपको इस चैप्टर को पूरा समझने की बहुत ज़रूरत है। मैं कोशिश करूंगी कि जितना आपके टेक्स्ट बुक में दिया है उसको थोड़ा सा ज़्यादा इलेबोरेटिव फॉर्म में डिटेल में समझाऊं, क्योंकि टेक्स्ट बुक की लैंग्वेज कहीं ना कहीं थोड़ी सी कंफ्यूजिंग होती है। इसलिए जब मैं आपको एक्सप्लेनेशन दूंगी तो बच्चों मैं गुजारिश करूंगी कि आप प्लीज़ पॉइंट्स को नोट डाउन कीजिए, उसके एक्सप्लेनेशन को अपने ओन टर्म्स में लिखिए, ताकि जब एग्जाम में आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा हो और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको प्रिपरेशन करनी हो तो आप अपने ओन वर्ड्स में लिख पा रहे हो। हाँ, जब बात आती है किसी के डेफिनेशन की, तो कानून के हिसाब से आप डेफिनेशन अपने ओन वर्ड्स में चेंज नहीं कर सकते हो। जैसे कि प्रपोजल सेक्शन नंबर 2 में डिफाइन किया गया है, तो सेक्शन 2 के हिसाब से जो डेफिनेशन है आप एग्जैक्टली उसी डेफिनेशन को लिखेंगे, यहाँ पर आप अपने ओन वर्ड्स में नहीं लिख सकते। तो डेफिनेशन आपको याद रखना होगा, बाकी अंदर के कॉन्टेंट जो होंगे वो आप अपने समझदारी के हिसाब से अपने वर्ड्स का इस्तेमाल करते हुए उन आंसर्स को अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो ये मैंने आपको ओवरव्यू एक दे दिया है हमारे चैप्टर नंबर 1 का, और थोड़ा सा एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको कैसे अप्रोच करना होगा। तो बिना वक्त ज़ाया किए चैप्टर नंबर 1 जो है हम स्टार्ट करेंगे। अब क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है Rights of Citizens की, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर सबसे पहले जो शुरुआत होती है वो होती है हमारे कंज्यूमर्स की। अब कंज्यूमर होता कौन है? Consumer refers to any individual और household that use goods, And services generated within the economy. एक इकोनॉमी के अंदर ही जो गुड्स एंड सर्विसेज बनाई गई है उसका कंजम्पशन कर रहा है कोई एक इंडिविजुअल या फिर एक हाउस होल्ड, तो उसको हम क्या बुलाते हैं? उसको हम बुलाते हैं कंज्यूमर। एक इंडिविजुअल, एक हाउस होल्ड क्या कर रहा है? कंजम्पशन कर रहा है, गुड्स एंड सर्विसेज का इस्तेमाल कर रहा है। कौन से गुड्स एंड सर्विसेज का? जो इसी इकोनॉमी में प्रोड्यूस की गई है। तो उस व्यक्ति को या उस हाउस होल्ड को हम बुलाते हैं कंज्यूमर। फर्दर डेफिनेशन है, consumer is defined as someone who acquires goods और सर्विसेज। क्या डिफाइन किया गया है? समवन हु एक्वायर्स गुड्स और सर्विसेज, खरीदा है गुड्स और सर्विसेज को फॉर डायरेक्ट यूज और ओनरशिप, या तो अपने कंजम्पशन के लिए, अपने यूज़ के लिए, या तो अपने किसी फैमिली मेम्बर के लिए, किसी को देने के लिए खरीदा होगा, ओनरशिप उसके हाथ में है, तो वो होता है हमारा consumer. Rather than for resale, लेकिन अगर रीसेल के लिए इस्तेमाल किया गया है तो वो कंज्यूमर नहीं होगा। और use in production and manufacturing, जैसे मैंने रॉ मटेरियल खरीदा तो उस बिजनेस के लिए जिससे मैंने रॉ मटेरियल खरीदा उनके लिए तो मैं क्लाइंट हो गई, राइट। तो वहाँ पर मैं कंज्यूमर नहीं हूँ क्योंकि वहाँ से मैंने खरीदा है। अब उस रॉ मटेरियल को खरीदने के बाद मैं प्रोडक्शन करूँगी और मैन्युफैक्चरिंग करके उसको जाके बाहर मैंने रीसेल पर्पज़ के लिए बेच दिया है। तो ऐसी सिचुएशन में हम इस इंसान को कंज्यूमर बिल्कुल भी नहीं बुलाएंगे। तो कंज्यूमर का डेफिनेशन बोलता है someone who acquires goods और सर्विसेज फॉर डायरेक्ट यूज और ओनरशिप। डायरेक्ट यूज और ओनरशिप के लिए जो खरीदा जाए, अक्वायर किया जाए गुड्स एंड सर्विसेज, उस इंसान को हम, उस व्यक्ति को हम कंज्यूमर बुलाएंगे। लेकिन रीसेल पर्पस के लिए लिया है या मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन के लिए लिया है तो आप कंज्यूमर के डेफिनेशन में फॉल नहीं करते हो। तो ये हमारा सीधा सा मतलब था एक कंज्यूमर का मतलब क्या होता है, ठीक है। अब हम समझेंगे आगे के टॉपिक को कि हम बात करते हैं अपने राइट्स ऑफ कंज्यूमर्स की। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट कौन से ईयर में आया? 1986 में आया था। कौन से ईयर में? 1986 में कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट को हमारे कंट्री, कंट्री में लागू किया गया था। अभी कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के तहत कंज्यूमर के छह राइट्स होते हैं, छह अधिकार जो कि कंज्यूमर्स को दिए गए हैं, जिसमें से वो छह है right to choose, right to safety, right to be heard, right to be informed, right to redress and right to education. तो ये छह राइट्स हैं जो कि कंज्यूमर्स को दिए गए हैं। Over a period of time in rights के अंदर और दो राइट्स जो है वो आगे जाके ऐड हुए हैं, जो कि हम डिटेल में समझेंगे। सबसे पहला राइट है right to choose. Consumers have the right to buy the products of their choice. Now as consumer, अगर जब हम मार्केट में जाते हैं, एक माचिस की तीली से लेकर एक प्लेन तक खरीदना होगा ना अगर आपको एज अ कंज्यूमर, तो वो आपकी चॉइस के हिसाब से आप खरीदेंगे। तो ये अधिकार आपको जो है वो हमारा कानून देता है। ये अधिकार कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत आपको मिला है।
Consumer should be given freedom to choose any product as per his or her requirement, preferences and purchasing power. यानी कि किसी भी कंज्यूमर को पूरी आज़ादी मिलनी चाहिए किस चीज़ के लिए, वो अपने टेस्ट, अपने प्रेफरेंस के हिसाब से जो भी प्रोडक्ट और सर्विसेज को ख़रीदना चाहे वो ख़रीद सकता है। अपने परचेजिंग पावर, अपनी फाइनेंशियल कैपेसिटी के हिसाब से उसको जो ख़रीदना है वो ख़रीद सकता है। As a result of this right, manufacturers or sellers offer different models or designs of the same product category. और इसी वजह से क्या होता है, ये अधिकार मिलने की वजह से आप देखो मार्केट में कई सारे मैन्युफैक्चरर है, कई सारे प्रोडक्ट है। अगर प्रोडक्ट एक है तो उसको बेचने वाले दस लोग हैं, तो ये दस लोग अलग-अलग लोग हैं ना, ये सिर्फ आपको कन्विंस करने की कोशिश कर सकते हैं, आपको फोर्स नहीं कर सकते कि आपको आकर हमारा ही प्रोडक्ट खरीदना है। This right facilitates promotion of competition and overcoming monopoly. अब कहीं ना कहीं ये राइट जो हमको मिला है राइट टू चूज, तो यहाँ पर मोनोपोली जो होती है जहाँ पर फोर्सफुली कंज्यूमर को खरीदना ही पड़ता है, तो मोनोपोली का मार्केट अपने आप वहाँ पर एलिमिनेट हो जाता है और अपने आप एक कंपटीशन वाला मार्केट जो है वो, एक स्टिफ कंपटीशन वाला मार्केट जो है वो इमर्ज होता है। तो ये हमारा पहला राइट है, राइट टू चूज। अब हमने हमारा अधिकार तो देख लिया, लेकिन कई सारे बिजनेस फर्म्स ऐसे होते हैं जो इंड्यूस करने की कोशिश करते हैं कंज्यूमर्स को टू बाय सबस्टैंडर्ड और डिफेक्टिव प्रोडक्ट्स। हम नहीं खरीदते हैं, लेकिन कई बार क्या होता है, कुछ फर्म्स ऐसे होते हैं जो अनड्यूली हमको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करते हैं कि अपने स्टैंडर्ड्स पे कॉम्प्रोमाइज़ करो और डिफेक्टिव प्रोडक्ट्स को भी आप इस्तेमाल करो। अब आप बोलेंगे कैसे, तो कहीं ना कहीं देखो हमको चीप प्राइस में प्रोडक्ट्स मिलते हैं तो वहाँ पर उसकी क्वालिटी जो है वो डिग्रेड हो जाती है। At times, some established companies do not permit retailers to sell the products of the competitors. कई बार क्या होता है, जो बड़ी-बड़ी कंपनीज होती है, बड़े-बड़े बिजनेस के दिग्गज होते हैं, वो क्या करते हैं, वो रिटेलर्स को अलाउ ही नहीं करते हैं कि आप हमारे कॉम्पिटिटर का प्रोडक्ट जो है वो सेल करेंगे। वो आप सिर्फ और सिर्फ हमारा प्रोडक्ट, हमारे जो भी ऑडियंसेस, जो भी कस्टमर्स आपके पास आते हैं, उनको सिर्फ आप हमारा ही प्रोडक्ट सेल करेंगे। Such actions result in eliminating competition and restricting the choice of goods and services. ऐसी ही कुछ एक्शन की वजह से क्या होता है, यानी कि जब, अ, com-, companies मना करती है अपने कॉम्पिटिटर्स के प्रोडक्ट एंड सर्विसेज को सेल करने के लिए, इसी की वजह से कंपटीशन जो है वो एलिमिनेट होता है और कस्टमर्स की choice of goods and services restrict हो जाती है। जैसे कि अगर मैं एक रिटेलर हूँ, मैं एक कंपनी है, ए, ए फर्म है जिसका मैं प्रोडक्ट जो है वो क्या कर रही हूँ, सेल कर रही हूँ। ए ने मुझे बोला बी के प्रोडक्ट सेल नहीं करना है, सी के प्रोडक्ट सेल नहीं करना है, डी के प्रोडक्ट को सेल नहीं करना है। तो अपने आप जब मैं एज अ कंज्यूमर अप्रोच करूँगी तो मेरे पास रिस्ट्रिक्टिव चॉइस होगी कि मुझे सिर्फ इसी का प्रोडक्ट खरीदना होगा, क्योंकि रिटेलर के पास ये कॉम्पिटिटर्स के प्रोडक्ट जो है वो अवेलेबल नहीं है। तो कहीं ना कहीं हमारा राइट टू चूज़ जो है वो हमको कहता है, हमको कंप्लीट आज़ादी देता है हम कौन से प्रोडक्ट या सर्विसेज को खरीदना चाहते हैं।
ओके, दूसरा जो हमारा अधिकार है वो हमको बोलता है right to safety. A consumer has the right to be protected against certain goods which are dangerous to human health. Now as citizens हमारी ये रक्षा करना वो डेफिनेटली हमारी गवर्नमेंट के हाथ में है और उनका ये अथॉरिटी है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि एज सिटीजन्स हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट पे हो जाती है कि वो हमारी सेफ्टी के बारे में सोचे। तो इसीलिए ये जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट वाला कानून है वो हमको कहता है कि कंज्यूमर्स की राइट टू सेफ्टी बहुत ही ज़रूरी है। कैसे ज़रूरी है? ऐसा कोई प्रोडक्ट या सर्विस जो हमारे लिए हानिकारक हो, डेंजरस हो, डेफिनेटली ह्यूमन लाइफ को अफेक्ट कर सकता है, तो ऐसे प्रोडक्ट को परमिशन नहीं मिलनी चाहिए। Consumer has the right to receive an assurance from the producer about the quality, reliability and performance of goods. तो यहाँ पर जो प्रोड्यूसर है उससे हमको क्या मिलनी चाहिए? एक अश्योरेंस मिलनी चाहिए कि जो भी आप गुड्स एंड सर्विसेज हमको दे रहे हैं वो क्वालिटी है, उसके अंदर क्वालिटी है, वो किसी भी तरीके से हमारे लाइफ के लिए डेंजरस नहीं है। For products like electrical appliances, automobiles, considerable safety is required. Electrical appliances के लिए, ऑटोमोबाइल्स के लिए, गाड़ियों के लिए डेफिनेटली सेफ्टी की ज़रूरत है। तो ये सेफ्टी, ये फीचर्स जो है वो हमें अपने उस प्रोडक्ट के अंदर ही देते हैं। Similarly, food articles, medicines and other products should be free from toxic substances that are harmful for humans. तो ये जो हमारे फूड आर्टिकल्स होते हैं, मेडिसिन्स होते हैं, डेफिनेटली जो हमारे कंजम्पशन के लिए होते हैं, कहीं ना कहीं इनके अंदर भी टॉक्सिक सब्सटेंसेस नहीं होने चाहिए जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकते हैं। Therefore, businessmen must produce goods that are conform, that conform to established standards. इसीलिए बिजनेसमैन को बोला जाता है कि एक स्टैंडर्ड हमने सेट करके रखा है, अगर आपका प्रोडक्ट या सर्विस उस क्वालिटी के टेस्ट को पास कर जाता है तो ही आपको हम उस प्रोडक्ट को बेचने की परमिशन देंगे, अदरवाइज वो परमिशन आपको नहीं है, क्योंकि राइट टू सेफ्टी के तहत किसी भी सिटीज़न को, किसी भी कंज्यूमर को जो है वो उनकी हेल्थ, उनकी लाइफ जो है हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका प्रॉफिट, आपका मोटिव जो है एज ए ऑर्गेनाइजेशन हमारे लिए उतना मैटर नहीं करता है। Now, manufacturers or sellers who sell products which do not adhere to health and safety standards must be penalized. तो ऐसे मैन्युफैक्चरर या सेलर ऐसे प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को सेल करते हैं कहीं ना कहीं जिससे ह्यूमन हेल्थ जो है वो ज़्यादा इफेक्ट हो सकती है, या हमने जो स्टैंडर्ड सेट किया है उस स्टैंडर्ड को अगर मीट नहीं करते हैं तो डेफिनेटली ऐसे सेलर्स और मैन्युफैक्चरर्स को पेनलाइज करना चाहिए, इनके ऊपर भारी भरकम पेनल्टी जो है वो लगानी ही चाहिए। However, in reality, there are several cases of adulteration of food items. Fruits are sprayed with calcium carbide. Poor quality of dyes are used in textiles. Vegetables contain excessive lead content due to chemical fertilizers, pesticides and so on. लेकिन बावजूद इसके अगर हम रियलिटी चेक दें अगर एक, तो कहीं ना कहीं हम जानते हैं फूड आइटम्स में आज भी एडल्ट्रेशन होता है, जहाँ पर मिलावट जो है वो होती है। फ्रूट्स के ऊपर कैल्शियम कार्बाइड को स्प्रे किया जाता है। कपड़ों के लिए जो टेक्सटाइल्स फॉर्म में जो कपड़ों के लिए डाई का इस्तेमाल किया जाता है कलर लाने के लिए, देखो ओरिजिनल कलर हर कोई नहीं होता है, कुछ कलर्स ऐसे होते हैं जिसको आपको कलर कॉम्बिनेशन को मिलाकर फॉर्म करना होता है, तो उसके लिए हम डाई का इस्तेमाल करते हैं। तो क्या ये डाई की क्वालिटी अच्छी है? देखो कई बार कुछ कपड़े हमारे ऐसे होते हैं जब वो धोने के लिए जाते हैं तो उसके कलर निकलना शुरू होता है। वो बहुत ही हल्की क्वालिटी ऑफ डाई का इस्तेमाल किया गया है, कहीं ना कहीं इसी के लिए उसका कलर जो है वो छूट रहा है कपड़ों के अंदर से। तो ये भी जो है कहीं ना कहीं एक एडल्ट्रेशन ही तो हुआ ना, मिलावट का काम आपने किया जो कि अच्छी क्वालिटी नहीं थी, तो आपने वो स्टैंडर्ड को सेट नहीं किया। वेजिटेबल्स के अंदर एक्सेसिव लीड कॉन्टेंट होता है, क्यों? क्योंकि उसके ऊपर केमिकल फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स को स्प्रे किया जाता है। Hardly any action is taken by government authorities in such cases. तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ ने अभी तक किसी भी तरीके का एक्शन इन सिचुएशंस के ऊपर नहीं लिया है। अगला जो राइट है हमारा अधिकार, वो है राइट टू बी इन्फॉर्म्ड। एक कंज्यूमर को पूरा अधिकार है इन्फॉर्मेशन का, नॉलेज का, किस चीज़ के बारे में, जो प्रोडक्ट और सर्विस को वो खरीदता है। अब जब हम बोलते हैं राइट टू बी इन्फॉर्म्ड, तो ये इन्फॉर्मेशन हम कौन से सेंस में मांग रहे हैं, कौन से इन्फॉर्मेशन की हम एक्सपेक्टेशंस रखते हैं हमारे इस राइट टू बी इन्फॉर्म्ड के तहत। सबसे पहला है प्राइस एंड क्वालिटी। तो किसी भी प्रोडक्ट को बच्चों अगर आप देखोगे तो उसके ऊपर प्राइस जो है वो मैंशन होता है, ठीक है। अगर क्वालिटी की हम बात करें तो कई बार आईएसओ सर्टिफाइड लिखा है, तो वो अल्टीमेटली हमको बता रहा है कि हमारा जो प्रोडक्ट है वो क्वालिटी प्रोडक्ट है। तो प्राइस और क्वालिटी दोनों मेंशन होना ज़रूरी है। मैन्युफैक्चरिंग डेट जो है वो होना ज़रूरी है, एक्सपायरी डेट जो है वो भी होना ज़रूरी है। इंस्ट्रक्शंस फॉर हैंडलिंग और यूज़ ऑफ द प्रोडक्ट, यानी कि उस प्रोडक्ट को अ, कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, अगर अ, कोई टेक्निकल प्रोडक्ट है, कोई मैकेनिकल प्रोडक्ट है, तो उसका इस्तेमाल कैसे होना चाहिए, उसके इंस्ट्रक्शंस के लिए आपको एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल जो है वो देना ज़रूरी है। Ingredients used in products like food, cosmetics, medicines, अगर ये सारे प्रोडक्ट है, इसके अंदर जो भी आपने इंग्रेडिएंट यूज़ किया है वो सारी चीज़ें आपको देखो प्रोडक्ट के पैकेजिंग के पीछे जो देखने मिलती है कि कौन से कौन से इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल किया गया है इस प्रोडक्ट को बनाने में। मैन्युफैक्चरर और firm's name and the place of manufacturing, तो जो फर्म ने उसको बनाया है, मैन्युफैक्चर किया है, उस फर्म का नाम और उस फर्म का एड्रेस, यानी कि जहाँ पर उनका हेडक्वार्टर होता है, जहाँ पर अगर किसी तरीके की डिस्प्यूट या कंप्लेंट अराइज होती है तो आपको अगर लेटर लिखना है तो कौन सा वो एड्रेस है, वो एड्रेस भी आप अपने पैकेजिंग पे मेंशन करते हो। अगर उस प्रोडक्ट का इस्तेमाल करने में किसी तरीके का साइड इफेक्ट होता है तो आपको मेंशन करना है। जैसे कुछ मेडिसिन के ऊपर अगर आप देखेंगे तो लिखा होता है कि प्रेग्नेंट औरतें जो है वो इस मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं कर सकती है, क्यों? क्योंकि उनके लिए वो हानिकारक हो सकता है, तो वो साइड इफेक्ट की वार्निंग आपको जो है वो देनी होती है। वारंटी पीरियड वो आपके मैनुअल के अंदर आ जाता है। आफ्टर सेल सर्विस जो है ये भी आपको अपने कस्टमर्स को इन्फॉर्म करना होता है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो राइट टू बी इन्फॉर्म्ड के अंदर आती है। कस्टमर का अधिकार है, कंज्यूमर का अधिकार है कि ये सारी इन्फॉर्मेशन उसको देना अनिवार्य है। Now manufacturers must provide relevant information on the package और लेबल्स। तो ये जो पैकेजिंग लेबलिंग होता है इसके ऊपर ये इन्फॉर्मेशन देना ज़रूरी है मैन्युफैक्चरर्स के लिए।
The information regarding warranty and after sale service in case of equipments or durable needs to be provided in the service contract or on the invoice. अभी जो इन्फॉर्मेशन है वारंटी और आफ्टर सेल सर्विस, देखो प्रोडक्ट की पैकेजिंग पे तो नहीं लिखा होता है वारंटी के बारे में, तो ये जो होता है कोई अगर आपने इक्विपमेंट खरीदा है, ड्यूरेबल खरीदा है, तो उस टाइम पर आपको जो आपका सर्विस कॉन्ट्रैक्ट बनता है या फिर आप जो इनवॉइस देते हो अपने कस्टमर को, जो बिल देते हो, तो बिल के ऊपर आप ये सारे वारंटी आफ्टर सेल सर्विसेज के बारे में जो आपकी टीएनसी है, टर्म्स एंड कंडीशंस को आप मेंशन कर सकते हैं। The information should not be false and misleading. जो भी इन्फॉर्मेशन आप देंगे वो झूठी नहीं होनी चाहिए, मिसलीडिंग नहीं होनी चाहिए। Also consumer has the rights to be protected against false and misleading information in the advertisement. और एक कंज्यूमर का पूरा पूरा अधिकार है कि वो अपनी प्रोटेक्शन मांग सकता है कंज्यूमर कोर्ट से अगर आपने किसी भी तरीके की फॉल्स और मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन हमारे कंज्यूमर को दी है तो। तो ये होता है हमारा अधिकार जिसको हम कहते हैं right to be informed. Next हमारा राइट आता है राइट टू बी हर्ड। अब हमारी कंप्लेन है कंज्यूमर के होने के नाते हमारी कुछ कंप्लेंट है, ये कं, ये कंप्लेंट सुनने वाला भी तो कोई होना चाहिए, तो वो भी हमारा अधिकार है कि right to be heard, we want someone to be heard, we want someone, some authorities, कोई ऐसी अथॉरिटी होनी चाहिए जिसके ऊपर, जिसके पास जाकर हम अप्रोच कर सके, अपने consumer as a consumer right का इस्तेमाल करते हुए हम कंप्लेंट कर सके अगर हमने किसी भी तरीके की डेफिशिएंसी प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज में फाउंड की है तो। Okay, this right gives an opportunity to consumers to register their complaints and grievances relating to products which they use. तो ये राइट, ये अधिकार हमको कहता है, एक अपॉर्चुनिटी देता है कंज्यूमर्स को कि अगर हमने जो प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया है या ख़रीदा है, उसको यूज़ करने के टाइम पे किसी तरीके की प्रॉब्लम आई है तो हम उसके रिगार्डिंग क्या कर सकते हैं, अपनी कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं। Through this right, the complaints of the consumers are heard and given due attention by the concerned authorities. तो इस अधिकार को ध्यान में रखते हुए कंज्यूमर्स की कंप्लेंट को सुना जाता है और ऐसी ऐसी अथॉरिटीज़ बनाई गई है जो कि इनके ऊपर एक्शन ले सके। Consumers can complain regarding poor quality of the product, poor after sale service. तो कंज्यूमर्स जो है कंप्लेन कर सकते हैं प्रोडक्ट की पुअर क्वालिटी के बारे में, आफ्टर सेल सर्विसेज के बारे में। Consumer can make a complaint to the manufacturer or seller regarding the deficiency of the product or service. तो एज कंज्यूमर आप डायरेक्टली कंज्यूमर कोर्ट को अप्रोच नहीं करेंगे। अगर आपको आपके प्रोडक्ट में, सर्विसेज में डिफेक्ट और डेफिशिएंसी मिलती है तो सबसे पहला काम है कि जहाँ से हमने खरीदा है हम सबसे पहले जाकर ये कंप्लेंट जो है वो उनके पास लेकर जाए, उनको इस कंप्लेंट के बारे में बताएं कि आप क्या प्रोडक्ट से रिलेटेड डेफिशिएंसीज को या डिफेक्ट्स को फेस करते हैं। If seller does not resolve the complaint, consumer can approach consumer associations. अगर सेलर आपकी कंप्लेंट को नहीं सुनता है तभी जाकर आप उन कंसर्न अथॉरिटीज़ को बोल सकते हैं। वो कंसर्न अथॉरिटीज़ कौन है? Consumer guidance society of India या फिर गवर्नमेंट अथॉरिटीज़, गवर्नमेंट ने जिनको अथोराइज किया है कि कंज्यूमर की कोई भी कंप्लेंट आती है तो आप उस कंप्लेंट को हैंडल करेंगे। तो इस तरीके से कंज्यूमर का राइट टू बी हर्ड जो है वो उनको दिया गया है ये अधिकार कि किसी तरीके की कंप्लेंट्स होगी तो आप कंसर्न अथॉरिटीज़ तक अपनी कंप्लेंट ले जा सकते हैं। उसके पहले आपको जो मैन्युफैक्चरर है, जो सेलर है, उस तक अपनी कंप्लेंट पहुंचानी है। Okay, नेक्स्ट आता है हमारा राइट टू रिड्रेस। रिड्रेस, यहाँ पर जब हम बात करते हैं रिड्रेसल की, तो अगर हमको किसी भी तरीके की पुअर क्वालिटी मिली है, अगर किसी भी तरीके का डिफेक्ट या डेफिशिएंसी मिला है, तो हम बदले में उससे तीन चीज़ मांगते हैं। वो तीन चीज़ क्या होती है हम अभी उसको पढ़ने वाले हैं। Okay, consumers can seek redressal against unfair practices. अगर ऐसी कोई अनफेयर प्रैक्टिस हुई, आपको क्वालिटी में आपको पुअर क्वालिटी का प्रोडक्ट आपको दे दिया गया है, फॉल्टी आफ्टर सेल्स सर्विस आपको मिली है मैन्युफैक्चरर या सेलर की तरफ से, तो ऐसे में आप रिड्रेसल मांग सकते हैं, यानी कि कुछ कॉम्पेंसेशन जो है वो मांग सकते हैं। This right enables consumer to get compensation if he has suffered a loss और is put to inconvenience due to the fault of the manufacturer और सप्लायर। अब ये जो अधिकार है वो हमको कॉम्पेंसेशन दिलाता है। अगर कॉम्पेंसेशन कब मिलेगा? जब हमारा नुकसान हुआ है, हमको फॉल्टी या डिफेक्ट सर्विसेज मिली है। Consumer has right to get the product. अब वो जो तीन चीज़ मैंने बोली ना जो हमको मिलेगी, देखो वो तीन चीज़ क्या है, तीन आर को याद रखना है। देखो जब भी हम रिड्रेसल सीक करते हैं तो हम सबसे पहले कंप्लेन करते हैं, तो हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि ये प्रोडक्ट में डिफेक्ट है तो या तो आप इसको रिपेयर करके दे दो, दूसरी चीज़ हम बोलेंगे या तो आप मुझे इसको रिप्लेस करके दे दो, इसी को रिपेयर करके दे रहे हो, दूसरा इसके बदले आप कोई दूसरा प्रोडक्ट सेम मतलब इसको रिप्लेस करके दूसरा प्रोडक्ट दे रहे हो मुझे, और तीसरा आप मुझसे रिफंड मांग सकते हो। क्या मांग सकते हो? रिफंड मांग सकते हो कि ठीक है हम आपकी सर्विसेज से नहीं सेटिस्फाइड हुए हैं, अपना प्रोडक्ट ले लो, हमारे पैसे हमको वापस दे दो। तो repair, replace and refund, these are the three aspect that we are expecting when we are asking for a redressal और अ कॉम्पेंसेशन। नेक्स्ट जो हमारा छठा राइट है वो हमको बोलता है राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन। जो हमने सुना है ना कई बार, जागो ग्राहक जागो, तो वो हमारा कंज्यूमर एजुकेशन से रिलेटेड है, जहाँ पर एज कंज्यूमर हमको पहले अपने अधिकारों के बारे में पता तो होना चाहिए। अगर हमको पता ही नहीं है तो कहाँ जाएंगे कंप्लेन करने के लिए हम, राइट। तो right to consumer education, this right aims at educating consumers of their rights. ये जो राइट है वो हमको कहता है कि कंज्यूमर का अधिकार है कि उनको अपने अधिकारों के बारे में जानने का भी हमको अधिकार है। This right make consumer well aware, well informed and conscious of his rights. तो ये राइट, ये अधिकार हमको हमारे सारे अधिकारों के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन में बताता है। Government authorities and consumer associations can educate consumers in respect of. अब क्या एजुकेशन देने की ज़रूरत है हमको, हमारा एजुकेशन जो कि हम बात कर रहे हैं कंज्यूमर एजुकेशन की, तो क्या एजुकेशन देने की ज़रूरत है हमको हमारे कंज्यूमर्स को। Features and special marks of quality such as I S I mark. तो ये जो I S I mark आता है, I S O certified होता है, इनके मीनिंग्स आपको कंज्यूमर को पहले बताने होंगे कि देखो अगर आप सोना खरीद रहे हो तो हॉलमार्क होना ज़रूरी है उसके ऊपर।
ट्वेंटी फोर कैरेट है तो वो लिखा हुआ होना ज़रूरी है उसके ऊपर। तो ये सारी चीज़ें, ये सारे फीचर्स जो है वो आप पहले कंज्यूमर को बताएंगे कि ये सारी चीज़ें हैं, अगर ये फीचर्स एप्लीकेबल है तो ही आप उस प्रोडक्ट को खरीदो, वरना आप उस प्रोडक्ट को मत खरीदो। Information on the package that needs to be considered, packages के ऊपर क्या इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए ये आप इन्फॉर्मेशन अपने कंज्यूमर को देंगे। कंज्यूमर को उनके अधिकारों के बारे में बताएंगे। कंज्यूमर को रिड्रेसल एजेंसीज कौन होती है, अगर आपको कॉम्पेंसेशन क्लेम करना है, मैन्युफैक्चरर आपकी बात नहीं सुन रहा है, आपकी कंप्लेंट नहीं सुन रहा है, तो आपको किसको अप्रोच करना है, डिस्ट्रिक्ट फोरम है, स्टेट कमीशन है, नेशनल कमीशन है, कौन सी सिचुएशन में आप डिस्ट्रिक्ट फोरम तक अप्रोच कर सकते हो, कौन सी सिचुएशन में आप स्टेट के पास जाओगे या फिर आप नेशनल कमीशन के पास जाओगे। Procedure to file consumer complaints, अगर ये कंज्यूमर कंप्लेंट, हाँ मुझे पता है, मैंने सुना है कि अगर कोई प्रॉब्लम होती है ना तो कंज्यूमर कोर्ट में जाना है, लेकिन कैसे जाना है, उसका प्रोसीजर क्या है, ये अगर कोई मुझे बताएगा तभी पता चलेगा। तो वो बताने का काम हमारी गवर्नमेंट हमको करती है अपने वेबसाइट के through. Okay, government can undertake media campaigns to create awareness among the consumer of the rights. तो गवर्नमेंट क्या करती है, मीडिया कैंपेन्स चलाती है, एडवर्टाइजमेंट चलाती है, जहां पर वो हमको एजुकेट करने की कोशिश कर रही है अपने अधिकारों के बारे में। फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट ने कैंपेन लिया था जागो ग्राहक जागो, उसी के तहत हमको वो अवेयरनेस क्रिएट करने की कोशिश कर सक कर रहे थे कि एज अ कंज्यूमर हमको पता होना चाहिए हमारे अधिकारों के बारे में, और हमको वो एजुकेट करने की कोशिश भी कर रहे थे। अब ये तो हमने छः राइट देख लिया। अब मैंने आपको कहा कि और दो राइट्स भी हमारे एज कंज्यूमर जो है वो ऐड हुए हैं, तो चलिए देखते हैं इनके अलावा और कौन से दो राइट है। तो जो सातवां राइट है हमारा वो है हमारा राइट टू बेसिक नीड। अब consumers they are human beings definitely and they have basic needs relating to food, clothing and shelter. देखो बाकी सारी चीज़ें हमारी सेकेंडरी है, वाईफाई, सेलफोन, ये सारी चीज़ें बाद में चाहिए, लेकिन जो हमारी बेसिक ह्यूमन नीड्स है वो कंसिडर क्या किया जाता है, food, clothing and shelter. They are they also need to have basic education and health services. अब इसी के साथ साथ कंज्यूमर को बेसिक एजुकेशन तो मिलना चाहिए, basic health services, health facilities भी तो अवेलेबल करके देनी चाहिए। तो इसके लिए गवर्नमेंट जो है वो रिस्पॉन्सिबल है ये बेसिक नीड्स अपने सिटीजन्स को प्रोवाइड करने के लिए। Now government fulfils basic human needs. अब गवर्नमेंट कौन सी बेसिक ह्यूमन नीड्स को किस तरीके से फुलफिल करती है? गवर्नमेंट जो है वो सब्सिडाइज्ड प्राइजेस पे गरीब लोगों को क्या करती है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत फूड आइटम्स जो है वो सब्सिडाइज्ड यानी कि कम प्राइस पर उनको सेल करती है। Government of India has also introduced the food security act in 2013। तो फूड सिक्योरिटी एक्ट लेकर आई है 2013 में, जिसके तहत वो सब्सिडाइज्ड प्राइस पे जो गरीब लोग हैं उनको जैसे राशन दे देना, राशन कार्ड दिखा दो, आपको कम प्राइजेस पर आपको जो है बेसिक फूड फैसिलिटीज जो है वो अवेलेबल करके दे देते हैं। Government provides free houses to poor people under Indira Awas Yojana. तो इंदिरा आवास योजना के तहत हमारा यहाँ खाने का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, जो कि हमारा फूड है, रहने का जो कि हमारा शेल्टर है। तो गरीब लोगों को इंदिरा आवास योजना के तहत क्या देना शुरू कर दिया, फ्री में घर भी रहने के लिए देना शुरू कर दिया। लेकिन उसके कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, हर किसी को ऐसे ही घर नहीं मिल जाएंगे।
Relating to education, government has introduced right of children to free and compulsory education act 2009। ये हमने Semester 3 में भी पढ़ा था बच्चों, अगर आपको याद होगा राइट्स ऑफ चिल्ड्रन के अंदर कि जो बच्चा जिसकी एज 6 साल से लेकर 14 साल तक की है, अनिवार्य है उसके पेरेंट्स के ऊपर कि आप उनको एजुकेशन, बेसिक एजुकेशन जो है वो देने के लिए भेजेंगे ही भेजेंगे, और ये एजुकेशन इस एज में उनके लिए फ्री होगी अगर आप गवर्नमेंट स्कूल्स में उनको भेजते हो तो। Right to Education Act to provide free and compulsory education for all children in the age group of 6 to 14 years. So as I said, 6 साल से लेकर 14 साल तक के एज ग्रुप के बच्चों के लिए एजुकेशन जो है वो अनिवार्य हो चुका है। Health services are provided free of cost at government health centers. तो गवर्नमेंट के जो हेल्थ सेंटर्स होते हैं वहाँ पर गवर्नमेंट क्या करती है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको आपका ट्रीटमेंट जो है वो करती है, या फिर कुछ हद तक कम रेट्स के ऊपर भी करती है। इसीलिए आप देखो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाओ, कंपेरेटिवली प्राइवेट हॉस्पिटल में जाओ, ठीक है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में थोड़ा बहुत हमको उतनी फैसिलिटीज़ वैसी शायद ना मिले, लेकिन जो मेडिसिन उनके पास होती है कंपेरेटिवली वो बहुत ही चीप प्राइजेस में होती है, जो आपको बाहर कहीं आसानी से अवेलेबल करके नहीं मिलती है। तो ये हमारा एज कंज्यूमर, ये हमारे बेसिक ह्यूमन राइट्स की जो नीड की जो रिक्वायरमेंट है वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो बेसिक ह्यूमन नीड्स को अपने सिटीजन्स की फुलफिल करें। लास्ट जो हमारा राइट है वो है rights to healthy environment. Now consumers have the rights for clean and healthy environment. As a consumer ये हमारा अधिकार है कि हम एक बहुत ही सुरक्षित माहौल में क्या करें, सांस ले और जिए डेफिनेटली, क्योंकि ह्यूमन लाइफ जो है, ये जो लाइफ है, ये राइट टू लाइफ है, ये हमारा एज सिटीजन अधिकार है। तो इसी के तहत एज कंज्यूमर हमारा हेल्दी एनवायरनमेंट में रहने का भी अधिकार है। Government has introduced pollution control measures to be adopted by business firms. तो जो भी बिजनेस फर्म्स ये पोल्यूशन करती है तो उनके लिए गवर्नमेंट ने कुछ मेजर्स लिए हैं, कुछ स्टैंडर्ड सेट किए कि इस एक परसेंटेज रेट के बाद में आपका पोल्यूशन जो है वो आपकी तरफ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। If business firms do not adopt pollution control measures, the business activities can be suspended and they may have to pay heavy penalty. अगर business firm in pollution control measures को जो भी स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं उनको अडॉप्ट नहीं करती है तो अपने आप क्या होगा, या तो आपके बिजनेस के ऊपर हैवी पेनल्टी लगेगी या तो आपका बिजनेस कंप्लीटली आपके बिजनेस एक्टिविटीज़ को बंद कर दिया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से। Business firms must use natural resources with care. तो जो भी नेचुरल रिसोर्सेज का आप इस्तेमाल करते हैं अपने प्रोडक्शन के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए, अपने बिजनेसेस को रन करने के लिए, आपको बहुत बहुत ही एहतियात से, बहुत ही ध्यान देकर अपने उस रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना चाहिए। In the interest of the consumers and society, business firms should not misuse or over exploit natural resources. तो जब हम बात करते हैं कंज्यूमर्स और सोसाइटी के इंटरेस्ट के बारे में, उनके हित के बारे में जब हम सोचते हैं, तो बिजनेस फर्म को क्या नहीं करना चाहिए, जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनको ओवर एक्सप्लॉइट और उनका मिसयूज जो है वो नहीं करना चाहिए। तो इस तरीके से हमने देखे हैं कंज्यूमर्स के कुछ अधिकार जो कि हमको मिलते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत। मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट लेक्चर में, जहाँ पर हम इन अधिकारों का उल्लंघन कैसे होता है, यानी कि violation of the rights of consumers को हम नेक्स्ट लेक्चर में डिटेल में समझेंगे। Till then stay tuned to our channel. Thank you very much.